हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग बहुत ही कम टाइम में Parallel Plate Capacitor क्या होता है, कैसे काम करता है और Parallel Plate Capacitor से रिलेटेड जो दो लॉन्ग आंसर क्वेश्चंस बन सकते हैं, जिस, जिसमें से एक है कि Parallel Plate Capacitor की Capacitance के एक्सप्रेशन को डिराइव करना और दूसरा है कि अगर एक Capacitor को हम बैटरी से जोड़ते हैं तो उसके अंदर में जो एनर्जी स्टोर होगा उसका Derivation करना। इन दोनों चीज़ों को बहुत ही कम समय में देखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। देखिए, आज हम लोग इस टॉपिक को सबसे पहले एक प्रॉब्लम के थ्रू समझने का काम करेंगे। क्वेश्चन कह रहा है हमारे पास कि define Parallel Plate Capacitor, Parallel Plate Capacitor क्या है और Parallel Plate Capacitor के Capacitance के एक्सप्रेशन को डिराइव करना है। अभी आप सिर्फ समझिए, इस लेक्चर की जो कंप्लीट पीडीएफ नोट्स होगी वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक के सहारे मिल जाएगा। देखिए, अगर हम Parallel Plate Capacitor की बात करें तो बेसिकली Parallel Plate Capacitor दो आइडेंटिकल मेटेलिक प्लेट्स का एक ऐसा सिस्टम है जिसको हम लोग बहुत कम डिस्टेंस पर सेपरेट करके रखते हैं। हमारे पास यहाँ पर दो मेटेलिक प्लेट है और दोनों मेटेलिक प्लेट्स को हम लोगों ने बहुत कम डिस्टेंस पर सेपरेट करके रखा है। यहाँ देखिए, एक मेटेलिक प्लेट ये है, पहला प्लेट, ये पहला प्लेट है, दूसरा प्लेट है, और इन दोनों का जो चार्ज होगा, इस पर अगर क्यू चार्ज तो इस पर भी क्यू चार्ज, बस इस पर पॉजिटिव तो इस पर क्या नेगेटिव। अच्छा, मतलब ये मैंने कहा कि Parallel Plate Capacitor बेसिकली दो आइडेंटिकल मेटेलिक प्लेट्स का एक सिस्टम है जिसमें दोनों प्लेट को बहुत कम डिस्टेंस पे हम लोग सेपरेट करके रखते हैं। इन दोनों के बीच में कोई डाइइलेक्ट्रिक मटेरियल भी हम लोग भर सकते हैं या नहीं तो एयर तो है ही, ठीक है। इन दोनों प्लेट का चार्ज सेम होता है, दोनों प्लेट की जो एरिया होती है, दोनों प्लेट की जो एरिया होती है वो भी हम लोग सेम लेते हैं। मतलब दोनों प्लेट का जो एरिया होगा, इसका भी एरिया और इसका भी एरिया सेम होगा। दोनों के ऊपर चार्ज सेम होता है तो चार्ज डेंसिटी जो होगी sigma is equal to Q by A, दोनों की सेम होगी, बस एक पर पॉजिटिव चार्ज होगा और दूसरे पर निगेटिव चार्ज होगा। हम लोग इसको सिंबॉलिकली इस तरीके से दिखा सकते हैं Parallel Plate Capacitor को। बोर्ड में एक क्वेश्चन पूछता है कि Parallel Plate Capacitor के अंदर सेकेंड प्लेट का, ये हमारा पहला प्लेट है और ये हमारा दूसरा प्लेट है, सेकेंड प्लेट का क्या रोल है? तो सेकेंड प्लेट को बेसिकली हम लोग लो पोटेंशियल से जोड़ने का काम करते हैं, या सेकेंड प्लेट को हम लोग बेसिकली अर्थिंग से जोड़ने का काम करते हैं। जब पॉजिटिव प्लेट पर चार्ज जाता है तो इससे इस पर चार्ज इंड्यूस होता है और सेकेंड प्लेट इस सिस्टम के पोटेंशियल को लो करने का काम करता है, डिक्रीज करने का काम करता है। तो चलिए अब चलते हैं आगे और समझते हैं कि Parallel Plate Capacitor का जो Capacitance आता है उसको हम लोग कैसे डिराइव करते हैं। तो हम लोगों ने मान लिया कि हमारे पास दो प्लेट्स हैं, दोनों का एरिया ए है, इनके बीच की सेपरेशन डी है। हम लोगों ने इसको वी वोल्ट के बैटरी से जोड़ दिया है। तो समझिए एक चीज कि इसकी जो चार्ज डेंसिटी होगी सिग्मा, वो हो जाएगी क्यू अपॉन में ए। इस चीज का आपको ध्यान रखना है। अच्छा, दो तीन बातों का आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, जिसमें सबसे पहली चीज जो है वो ये है कि इलेक्ट्रिक फील्ड जो प्लेट के बीच में होगा ये हम लोग पढ़ते हैं कि दो कंडक्टर से अगर दो कंडक्टिंग प्लेट है, इलेक्ट्रिक फील्ड बिटवीन प्लेट्स यहाँ पर जो होता है वो होता है E इज इक्वल टू, आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, E is equal to sigma by epsilon naught. ये होता है E is equal to sigma by epsilon naught. इस चीज को अपने ध्यान, ध्यान में बिठा लीजिए कि दोनों प्लेट्स के बीच का जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा E, ये हो जाएगा सिग्मा बाई एप्सिलॉन नोट। इसको इक्वेशन नंबर वन ले लिया जाए, ठीक है। अब देखिए, हम लोग एक चीज जानते हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड और पोटेंशियल के बीच एक रिलेशन होता है। इलेक्ट्रिक फील्ड और पोटेंशियल के बीच एक रिलेशन होता है कि हम लोग इसको इस तरीके से लिखते हैं E इंटू डी या E into R is equal to V। मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड पोटेंशियल ग्रेडियंट के बराबर होता है। बेसिकली एक रिलेशन आप इस तरीके से इसको समझिए कि हम लोग लिखते हैं E is equal to V upon में R, E is equal to V upon में R। जैसे सपोज करिए कि किसी रीजन में, मान लीजिए कि इस रीजन में इलेक्ट्रिक फील्ड E है और यहाँ डिस्टेंस D है, तो इनके बीच का जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा उसको हम V अपॉन में D लिख सकते हैं। यानी V को क्या लिख सकते हैं, E इंटू आर। याद रखेंगे कि इलेक्ट्रिक फील्ड और पोटेंशियल के बीच रिलेशन होता है E is equal to V upon R, और यहां से हम लोग V is equal to लिख सकते हैं E इंटू आर। इस बात का ध्यान रखना है आपको, ठीक है। तो हम लोग यहां लिख सकते हैं पोटेंशियल बिटवीन प्लेट्स। अगर हम लोग इनके बीच के पोटेंशियल की बात करें तो पोटेंशियल को ऐसे लिखा जा सकता है V is equal to, V is equal to E into R। यहां पर R तो है नहीं, दोनों के बीच का सेपरेशन D है, तो हम लिखेंगे E इंटू D, यानी हमारे पास V is equal to क्या आ जाएगा, sigma D upon epsilon naught. ये देखिए हम लोगों ने कहां से लिख दिया, ये हम लोगों ने लिख दिया इक्वेशन वन के सहारे। इक्वेशन वन में हमने लिखा था E is equal to sigma by epsilon naught, ये दोनों प्लेट के बीच का इलेक्ट्रिक फील्ड था, तो V is equal to क्या हो जाएगा, E इंटू डी। चलें, कोई दिक्कत नहीं है। याद रखेंगे कि सिग्मा यहां पर क्या है, सिग्मा सरफेस चार्ज डेंसिटी है, मतलब प्लेट के वन यूनिट एरिया में, पूरे प्लेट के एक स्क्वायर मीटर एरिया में कितना चार्ज है हम उसको सिग्मा कह रहे हैं। सिग्मा यहां पर सरफेस चार्ज डेंसिटी या एरियल चार्ज डेंसिटी है। नाउ अगर हम लोग Capacitance की बात करें तो Capacitance के लिए आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि Capacitance का जो फॉर्मूला होता है C, ये होता है Q अपॉन में V। Capacitance C is equal to होता है Q अपॉन में V। जैसे हम लोगों ने यहाँ पर स्मॉल q लिया तो यहाँ पर भी स्मॉल q लेना पड़ेगा, तो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे capacitance C is equal to Q upon में V, ठीक है। अब जिसको हम लोग इस तरीके से लिखते हैं sigma is C is equal to Q by V, V के जगह पे क्या लिख सकते हैं, sigma D upon epsilon naught. हम लोगों ने यहाँ पे क्या किया, इक्वेशन टू का हेल्प ले लिया, यूजिंग इक्वेशन टू हम लोगों ने V की वैल्यू इक्वेशन टू से यहाँ पुट कर दी। अब ये ऊपर चला जाएगा तो C इज इक्वल टू हो जाएगा Q by Q into epsilon naught by कितना, सिग्मा इंटू डी। क्लियर है? हमने कहा कि सिग्मा यहां पर क्या है, सिग्मा यहां पर सरफेस चार्ज डेंसिटी है, तो सिग्मा को हम लोग क्या लिख सकते हैं, Q बाई ए। तो ये हमारे पास हो जाएगा Q एप्सिलॉन नोट और सिग्मा को क्या लिख सकते हैं, Q बाई ए इंटू कितना, D।
अब ये ए ऊपर क्यू से क्यू कैंसिल आउट हो गया, ये ए ऊपर चला गया, तो ये हमारे पास आ गया A epsilon naught by D. यानी हम लोग यहाँ पर Capacitance का जो लिख सकते हैं एक्सप्रेशन, लिख सकते हैं एप्सिलॉन नोट ए अपॉन में D. This is the final expression for capacitance of a parallel plate capacitor. अब एक बार फिर से समझें, हम लोगों ने दोनों प्लेट के बीच की इलेक्ट्रिक फील्ड ले ली सिग्मा बाय एप्सिलॉन नोट। फिर हमने क्या किया कि हम जानते हैं कि पोटेंशियल और इलेक्ट्रिक फील्ड के बीच का रिलेशन होता है V is equal to E into R. यहाँ पे प्लेट्स के बीच की सेपरेशन D है, तो हमने लिखा E into D, तो V इज इक्वल टू आ गया sigma D by epsilon naught. यहाँ पर सिग्मा क्या है, सरफेस चार्ज डेंसिटी। हम फिर Capacitance का फॉर्मूला जानते हैं कि C is equal to Q by V होता है, तो यहाँ से हम लोगों ने लिख दिया C is equal to Q by sigma D upon epsilon naught. तो यहाँ से ये ऊपर जब चला जाएगा तो ये हो जाएगा Q epsilon naught by sigma D. Sigma की वैल्यू हम जानते हैं, सिग्मा जो है यहाँ पर Q by A surface charge density है, उसकी वैल्यू पुट कर दी, Q से Q कट गया, ये हो गया A epsilon naught by D, यानी epsilon naught A by D। याद रखेंगे कि यहाँ पर सिग्मा जो है ये सरफेस चार्ज डेंसिटी था, सरफेस चार्ज डेंसिटी था, और हम लोगों ने ऑलरेडी मेंशन कर दिया है यहाँ पर कि A जो है वो प्लेट की एरिया है और D जो है दोनों प्लेट्स के बीच का सेपरेशन है। तो इस तरीके से हम लोगों ने Parallel Plate Capacitor के Capacitance को डिराइव करने का काम कर लिया। अब आइए समझते हैं कि इस पर ऑब्जेक्टिव प्रॉब्लम्स कैसे बनते हैं। देखें, ध्यान रखें कि यहाँ पे हम लोगों ने फॉर्मूला देखा कि हमारे पास जो फॉर्मूला आया है Capacitance का, Parallel Plate Capacitor के Capacitance का, ये आया है C is equal to epsilon naught A upon में D। वी ऑल नो, हम जानते हैं कि एप्सिलॉन नोट जो है ये परमिटिविटी है फ्री स्पेस की, तो ये तो भैया कांस्टेंट रहेगी। अब अगर हम ए और डी के वेरिएशन की बात करें तो अगर किसी केस में सपोज करिए कि हम लोगों ने डी को कांस्टेंट कर दिया हो, मतलब दोनों प्लेट के बीच के डिस्टेंस को कांस्टेंट कर दिया हो, तो उस केस में सी जो है Capacitance ये ए के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। देखिए एप्सिलॉन बाई डी को हमने कांस्टेंट कर दिया, मतलब अगर प्लेट्स के एरिया को इंक्रीज करवाओगे तो Capacitance बढ़ेगा, प्लेट के एरिया को डिक्रीज करवाओगे तो Capacitance घटेगा। बहुत ही सिंपल सा मसला है। उसी तरीके से अगर ऊपर वाले टर्म ए को कांस्टेंट कर दें, एरिया को कांस्टेंट कर दें, मतलब अगर डी की बात करें तो ये क्या है, हमने कहा कि Capacitance एरिया के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है और डिस्टेंस के क्या हो जाएगा, ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल। मतलब प्लेट्स के बीच के सेपरेशन को इंक्रीज करवाओगे तो Capacitance आपका घटेगा और प्लेट के बीच के एरिया को अगर डिक्रीज करवाओगे तो Capacitance इंक्रीज करेगा। ठीक है, इसके अलावा हमने पहले ही कहा था कि Parallel Plate Capacitors के बीच में हम कोई डाईइलेक्ट्रिक को भी फिल कर सकते हैं। मतलब ये जो दोनों प्लेट्स हैं, इन दोनों प्लेट्स के बीचों बीच हम कुछ मटेरियल भर सकते हैं। अगर कुछ मटेरियल नहीं भरा हुआ है तो एयर भरा हुआ है, एयर की डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट वन होती है। लेकिन अगर दोनों प्लेट के बीच में, जैसे हमारे पास पहला प्लेट ये है और दूसरा प्लेट ये है, इन दोनों प्लेट के बीच में हमको एक ऐसा मटेरियल भर दिए हैं जिनकी डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के है, इस केस में जो Capacitance होगा वो के टाइम्स हो जाएगा और ये हो जाएगा के epsilon naught A by D. तो याद रखेंगे ऑब्जेक्टिव्स यहां से बनेगा, Parallel Plate Capacitor क्या है, Capacitance को हम लोगों ने डिराइव कर दिया।
इसके अलावा बोर्ड में एक प्रॉब्लम और है प्रोबेबल जो कि आ सकता है, और वो है कि अगर हमारे पास कोई भी Capacitor हो, हम लोग अभी फिलहाल Parallel Plate Capacitor की बात कर रहे थे तो इसी के लिए बात कर लेते हैं कि अगर हमारे पास कोई Parallel Plate Capacitor हो तो Parallel Plate Capacitor की Parallel Plate Capacitor की एनर्जी स्टोर्ड का फॉर्मूला क्या होता है, उसका डेरिवेशन कैसे करते हैं। तो आइए इसको सीखते हैं, पाँच मार्क्स में आ सकता है ये। देखिए, हमने कहा कि हमारे पास एक Parallel Plate Capacitor है जिसको हम लोगों ने जोड़ दिया है किससे, हमारे पास एक Parallel Plate Capacitor है, समझिए इस चीज को, इस Parallel Plate Capacitor को हम लोगों ने जोड़ दिया है एक बैटरी से जिसकी पोटेंशियल V है। हमने जोड़ दिया है इसको एक बैटरी से जिसकी पोटेंशियल V है। तो देखिए होगा क्या कि जब हम इसको इससे जोड़ेंगे तो हल्का हल्का चार्ज इससे निकलना शुरू करेगा, हल्का हल्का चार्ज इससे निकलना शुरू करेगा और धीरे धीरे Capacitor चार्ज होना शुरू हो जाएगा। बैटरी से Capacitor की ओर चार्ज का फ्लो होगा। तो जैसे जैसे चार्ज फ्लो करेगा तो चार्ज अपने आप फ्लो नहीं करेगा। चार्ज को फ्लो करवाने के लिए या चार्ज को मूव करवाने के लिए वर्क करना पड़ेगा। यहां पर बैटरी जो वर्क करेगा चार्ज को मूव करवाने के लिए, वही वर्क डन एनर्जी के रूप में स्टोर हो जाएगा Capacitor में। हम जानते हैं कि Capacitor बेसिकली एक ऐसा डिवाइस है जो कि क्या करना, करने का काम करता है, एनर्जी को स्टोर करने का काम करता है। तो यहां पर देखें जैसे जैसे चार्ज जाएगा तो बैटरी को वर्क करना पड़ेगा। तो work done, work done in moving charge, पहले हम लोग वर्क डन निकाल लेंगे, ठीक है, मूविंग चार्ज डी क्यू, ठीक है, छोटे से चार्ज की अगर बात करें तो उसको मूव करवाने के लिए वर्क डन कितना करना पड़ेगा, डी डब्ल्यू, छोटे से चार्ज का वर्क डन। आपको इलेक्ट्रोस्टैटिक्स वन में पढ़ाया गया होगा कि वर्क का फॉर्मूला होता है, वर्क का फॉर्मूला होता है V into D Q. अगर V potential difference से किसी डी क्यू चार्ज को मूव करवाया जाए, आपने पढ़ा होगा इस तरीके से Q into delta V या Q into V। अगर मान लीजिए कि दो रीजन के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस V है, जैसे कि यहाँ पे दोनों प्लेट्स हैं, इन दोनों प्लेट्स के बीच की पोटेंशियल डिफरेंस अगर V है तो Q charge को यहां से वहां मूव करवाने के लिए V into Q work done करवाना पड़ता है। तो अगर हम dQ charge को मूव करवाते हैं, इस बैटरी से लेकर के इस Capacitor तक अगर हम dQ charge को मूव करवाते हैं तो उसके लिए हमें कितना वर्क करना पड़ेगा, इसके लिए हमें वर्क करना पड़ेगा V into D Q, V into D Q, ठीक है। अच्छा, ये तो छोटे से चार्ज को मूव करवाने में किया गया वर्क डन है। अगर हम मान लो सपोज करो, मान लो सपोज करो कि इनिशियली, मान लो कि इनिशियल चार्ज जब कनेक्ट किए थे इस पर तो कितना था, जीरो, और जैसे हम लोगों ने बैटरी को ऑन किया, मतलब स्विच को ऑन किया, तो ये चार्ज जाते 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 मान लो Capacitor अपने मैक्सिमम वैल्यू Q तक चार्ज हो गया है। तो इस कंडीशन में नेट वर्क डन कैसे निकलेगा, तो पहले अपन निकाल लेते हैं net work done. Net work done जो निकलेंगे वही नेट वर्क डन जो निकलेगा वही एनर्जी के बराबर होगा। तो यहाँ पर नेट वर्क डन W क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा, ये छोटे से वर्क डन का इंटीग्रेशन हो जाएगा, क्योंकि dQ charge को मूव करवाने के लिए dW work done करना पड़ता है। तो ऐसे ऐसे बहुत सारे चार्ज को मूव करवा के जीरो से लेकर के Q charge तक चार्ज करने में कितना वर्क करना पड़ेगा, तो VdQ। अच्छा, बहुत शानदार। लिमिट कहां से कहां तक लोगे, जीरो से लेकर के क्यू तक लोगे। यहां पर थोड़ा सा एक बुद्धि यूज करो कि इस वी को हम लोग क्या लिख सकते हैं। अब वी का डिफरेंशिएशन तो क्यू के रिस्पेक्ट में हो, सॉरी वी का इंटीग्रेशन तो क्यू के रिस्पेक्ट में होगा नहीं, तो हमें वी को क्यू के टर्म में सब्स्टिट्यूट करना पड़ेगा। कर लेंगे भाई, क्या दिक्कत है। हम जानते हैं कि Q is equal to क्या होता है, CV, है ना। तो हम लोग यहां से लिख सकते हैं V is equal to कितना, Q by C। हम यहां पर इसको लिख सकते हैं Q by C into D Q. हमने V के जगह पे पुट कर दिया Q by C into D Q. हम लोग जानते हैं कि हमारे पास जो होता है Q वो किसके बराबर होता है, CV के बराबर। तो यहां से हम लोगों ने V की वैल्यू पुट कर दी Q upon C D Q. Clear है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब चलते हैं आगे, इसका इंटीग्रेशन कहां से कहां तक हो जाएगा, जीरो से लेकर के Q तक हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए, समझिए इस चीज को, यहां पर जो हमारे पास वर्क डन आएगा वो क्या आएगा, हम लोग वर्क डन कैसे कैलकुलेट करेंगे। देखिए यहां पर जो C है ये बीइंग ए कांस्टेंट, C यहां पर एक कांस्टेंट है, तो कांस्टेंट को हम लोग इंटीग्रेशन से बाहर निकाल देते हैं, ये तो बाहर निकल जाएगा C। अब देखिए ये जिसका कोई नहीं होता उसका अल्लाह ईश्वर भगवान होता है, और वो कितना होता है, एक। तो ये लिखा हुआ है Q का पावर वन डी क्यू। जो बच्चे मैथ्स के हैं वो बखूबी जानते होंगे, और जो बायो वाले बच्चे हैं देख लीजिए, x to the power n की अगर आप इंटीग्रेशन करोगे तो ये क्या आता है, ये आता है x to the power n plus one by n plus one. समझिए इस चीज को, x to the power n का जो इंटीग्रेशन आता है वो यही आता है, x to the power n plus one by n plus one. Maths में आप प्लस सी कांस्टेंट ऐड करते हैं, यहां ऐड करने की आवश्यकता नहीं है। सुनिए यहां पर, यहां पर बस क्यू बाई सी था तो वन बाई सी को अपन ने बाहर निकाल दिया, और क्यू का कोई नहीं तो अल्लाह ईश्वर होगा, वो कितना होता है एक, तो इसके ऊपर पावर है वन। तो अगर तुम इसको इंटीग्रेट करोगे क्यू के पावर वन को, तो ये हो जाएगा क्यू स्क्वायर अपॉन टू, ठीक है। कहानी क्लियर है, यहां तक की चीजें क्लियर है। तो हम लोग डायरेक्ट लिखेंगे, मैथ्स तो सॉल्व कर नहीं रहे हो, किसको लिखना पड़ेगा, सीधे लिख दो इसको। तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, वन बाई सी बाहर है और ये आ गया क्यू स्क्वायर बाई टू। अब तुम इसमें लिमिट भी अगर पुट करोगे जीरो से लेकर के क्यू तक, तो तुम सॉल्व करके देख लेना, ये वही आएगा। लिमिट अगर पुट करोगे तो वही आएगा, ठीक है। तो इसको थोड़ा अरेंज कर लो, तो ये हमारे पास क्या आ गया, one by two Q square by C. ये हमारे पास क्या आ गया, ये हमारे पास आ गया वर्क डन। इसीलिए एनर्जी स्टोर्ड भी तो वर्क डन के बराबर ही होता है ना, जितना वर्क बैटरी ने किया उतना एनर्जी Capacitor में स्टोर हुआ। तो energy stored E is equal to क्या आ गया, one by two Q square by C. आप चाहो तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, बट हम लोग इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में कैसे लिखेंगे। तो स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखने के लिए क्या करो, हम जानते हैं बच्चे कि Q की वैल्यू क्या होती है, C इंटू we. आप जानते हैं कि Q is equal to C V होती है, तो Q square क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा C square into V square. तो इस Q के जगह पे आप पुट कर दो, Q के जगह पे पुट कर दो C इंटू we. तो हमारे पास ये क्या हो जाएगा, one by two C square V square by C. हमने यहाँ पर क्या यूज किया, ये कॉन्सेप्ट यूज किया कि Q is equal to क्या होता है, सी वी. अब यहाँ से C से C स्क्वायर कैंसिल आउट हो गया, तो हमारे पास एनर्जी का जो एक्सप्रेशन आया वो आ गया हाफ सी वी स्क्वायर. देखिए आप बोर्ड के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने इसको अलग से बनाया। मतलब इस छोटे से वीडियो में आपने सीख लिया कि Parallel Plate Capacitor क्या है, Parallel Plate Capacitor में सेकंड प्लेट का क्या रोल है, Parallel Plate Capacitor की Capacitance कैसे निकालते हैं। इसके अलावा अगर किसी Capacitor को किसी बैटरी से जोड़ा जाए तो उसमें स्टोर्ड एनर्जी का एक्सप्रेशन क्या होता है। ऐसे ही छोटे वीडियोस के लिए ऐसे कुछ कुछ और वीडियोस आएंगे जिनमें हम लोग बोर्ड के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को डिस्कस करने जा रहे हैं। इन टॉपिक्स का जो भी मैंने पढ़ाया है इसकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, एक ड्राइव लिंक होगी, उसको क्लिक करिए और पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिए। ठीक है, याद रहे आपको जो भी टॉपिक्स पर वीडियो चाहिए वो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, आपको उस टॉपिक पर वीडियो मिल जाएगा। आप, आपको ध्यान रखना है कि चैनल नया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और मैक्सिमम बच्चों तक शेयर करिए ताकि अधिक से अधिक बच्चों को इसका फायदा हो सके। बहुत बहुत मोहब्बत, बहुत बहुत मोहब्बत।